गोरी देवरानी ने छीना काली जेठानी का पति। काव्या एक भोली भाली कामकाजी काले रंग की लड़की थी, जिसकी ज़िंदगी में बहुत कालेपन को लेकर उथल पुथल हुई थी, पर अच्छी सास के मिल जाने पर वो खुश रहने लगी। लेकिन जब क्या होगा, जब उसके हाथों से लाई हुई खुशियाँ ही उसका घर उजाड़ दें। जानने के लिए कहानी में आगे बढ़ते हैं, जहाँ मिक्सी में काव्या चटनी बना रही थी। ओहो, जल्दी से ये बैटर बन जाए, फिर मुझे कपड़े भी देखने हैं, इनके लिए इडली भी बनानी है। ओहो, ये कौन सा अलार्म बज गया बहू? माँ जी, वॉशिंग मशीन का टाइमर पूरा हो गया है, उसी का अलार्म बज रहा है, मैं देखती हूँ। काव्या वॉशिंग मशीन का टाइम बढ़ाकर सोफे का कवर ठीक करती है, रसोई में आकर कढ़ाई की सब्ज़ी चलाती है और वापस दूसरी गैस पर इडली बनने के लिए रख देती है। इतना सब करते देख पूनम कहती है, ए भगवान, तुझे देखकर बहू मैं थक गई हूँ, एक साथ तू कितना काम करती है। सच में बहुत भाग्यशाली हूँ कि मुझे तेरी जैसी सर्वगुण संपन्न बहू मिली है, पर तू कितना करेगी? मैं सोच रही हूँ अब तेरी देवरानी आ जानी चाहिए ताकि तेरा घर के कामों में हाथ बटा दे। भले ही तू दबे रंग की हो, फिर भी मुझे पसंद है। <laughs> माँ जी, काम तो मैं ऐसे भी कर लूँ, पर देवरानी वाली बात मुझे आपकी अच्छी लगी। अब मुझे एक देवरानी ला दीजिए ताकि मैं उसके साथ बात करूँ। आपको तो अपनी पड़ोसन सहेलियां मिल जाती हैं, लेकिन मुझे नहीं। <laughs> जरूर जरूर, ऐसा कर, ये जिम्मेदारी मैं तुझे ही देती हूँ। तू अपने लिए अपनी पसंद की देवरानी लिया। मुझे पूरा विश्वास है कि तू ये काम बहुत अच्छे से करेगी, क्योंकि मैं लाऊंगी तो पता नहीं कैसी हो। नहीं माँ जी, आपकी पसंद अच्छी है, मुझे भी तो आपने ही पसंद किया है, पर अपने देवर की देवरानी तो मैं ही लाऊंगी। ठीक है बहू।
अरे काव्या, खाना बना कि नहीं? मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है।
हाँ जी लाई। कुछ देर बाद पूनम उन्हें नाश्ता परोसती है, जिसे खाकर सौरभ कहता है,
अरे वाह वाह वाह, सुबह सुबह तुमने इडली सांभर खिला के मेरा दिन बना दिया। <laughs> कुछ भी कहो, तुम खाना बहुत अच्छा बनाती हो। हाँ, वो अलग बात है कि मुझे तुम्हारी एक काली शक्ल पसंद नहीं है।
बस कर सौरभ, ये तू कैसी तारीफ कर रहा है? तेरी बीवी है, तुम्हें दो साल हो गए हैं, अब इस बात को मान ले। वैसे भी बहू बहुत अच्छी है।
माँ, मान ही लिया है कि वो मेरी पत्नी है, पर क्या करूं, मुंह से निकल जाता है।
अच्छा सुन, अगले महीने पीयूष की शादी कर दूंगी और काव्या उसके लिए लड़की ढूंढ लेगी, तो तू पैसे का इंतजाम कर लेना, कहीं बाद में पैसों की दिक्कत हो।
क्या इंतजार करूं? आप अभी बोलो, मैं अभी आपके हाथ में एक करोड़ रुपए रख दूं। भूलिए मत, आपका बेटा एमएनसी कंपनी का मालिक है, मालिक। मैंने तो अपने बलबूते पर कंपनी खड़ी कर ली, लेकिन ये पीयूष कब करेगा बताइए? और आप इसकी शादी करवानी है।
तू चिंता मत कर सौरभ, क्या पता शादी करते ही जिम्मेदार हो जाए।
हाँ हाँ, आप दोनों को ऐसे ही लगता है कि मैं नकारा निकम्मा हूं, पर कल मुझे फाइव स्टार होटल में एज अ मैनेजर की जॉब मिल गई है। तीस हजार सैलरी है पूरी।
अरे वाह देवर जी, बहुत बहुत बधाई हो।
क्या? बहुत बहुत बधाई हो। तीस हज़ार की सैलरी कितनी मामूली है मेरी कंपनी में। अगर मेरी कंपनी में आता तो एक लाख का काम करता। नहीं भैया, मैं ये नहीं चाहता कि बड़ा भाई छोटे भाई पर एहसान कर रहा है, इसलिए मैं दूसरी कंपनी में अपनी मेहनत से काम करूँगा।
बिल्कुल सही बोला मेरा पीयूष, अब लड़ो मत, सब अपने अपने काम पर जाओ। अब तो मैं बहुत शोर मचाकर देवरानी लाऊँगी। लो चली मैं अपने देवर की बारात लेने, लो चली मैं, ना बैंड बाजा ना ही बाराती, खुशियों की सौगात लेके लो चली मैं। बस कर बस कर बहू, मेरा लाल लाल हो रहा है। <laughs> सब अपने अपने काम पर चले जाते हैं। सास और बहू मंदिर में पुजारी पीयूष के लिए लड़की देखने आते हैं, जहां वह बहुत सारी लड़की की फोटो दिखाता है। अरे माँ जी, ये लड़की मुझे बहुत अच्छी लग रही है, इनकी राशि भी एक है, इसे काम करना आता है पंडित जी? और नाम क्या था? नताशा ना?
हाँ बेटी, वैसे ये बहुत अच्छे घर की पढ़ी लिखी लड़की है। फैशन में ज्यादा रहती है, पर खाना बनाना, घर के काम, वो सब नहीं आता है।
कोई बात नहीं पंडित जी, वो तो मैं भी सिखा दूंगी अपनी प्यारी देवरानी को। ठीक है, फिर मुझे भी ये लड़की पसंद है, पंडित जी रिश्ता भिजवाइए। ये बोलकर दोनों सास बहू घर चली जाती हैं। कुछ ही दिन में पीयूष का रिश्ता नताशा से जुड़ जाता है, जहां दोनों की सगाई हो जाती है और कुछ ही दिनों में धूमधाम से दोनों की शादी हो जाती है, जहां काली जेठानी अपनी गोरी देवरानी का गृह प्रवेश करती है। आओ मेरी प्यारी देवरानी, चिंता मत करना, अगर तुम्हें कुछ काम नहीं आया तो मैं हमेशा हूँ, और मुझे भी तो छोटी बहन मिल गई है। ओह रियली, मैं इतनी गोरी हूँ और आप इतनी काली हैं, आप मेरी बहन जैसी कैसे लग सकती हैं? मैं तो आपको जेठानी के रूप में भी स्वीकार नहीं कर पा रही, भर करना पड़ेगा। <laughs> नताशा बहू तो ये क्या कह रही है, चलो कोई नहीं, सब जाकर आराम करो।
हाँ हाँ चलो।
सब कमरे में जाने लगते हैं तो देवरानी का पैर उसके लहंगे में फंस जाता है। वो गिरती है तभी जेठ उसे संभाल लेता है और उसका घूंघट भी हट जाता है, जहां देवरानी जेठ को एक टक देखती रहती है। ओह my God, ये तो मेरा हैंडसम सा जेठ है, मेरे पति से ज्यादा सुंदर। और माँ ने बताया था एमएनसी खुद की कंपनी है।
तुम ठीक हो ना? भारी लहंगे की वजह से नताशा फिसल गई। आओ नताशा, साथ में चलते हैं।
जी। हम्म, पति तो बिल्कुल लप्पू सा लग रहा है और इसकी पगार भी उतनी ज्यादा नहीं है अभी। फिर सब अपने कमरे में चले जाते हैं। अगले दिन तैयार होकर नताशा जाती है कि बाथरूम से नहाकर निकले सौरभ पर देवरानी की नजर आ जाती है। ओ लाला, कितनी हॉट बॉडी है मेरे जेठ जी की, इसे फंसा लूंगी, अब तो पक्का दिल आ गया है।
अरे बहू, कहाँ है तू? आई माँ जी। फिर नताशा रसोई में जाती है। माँ जी, जेठानी जी, मुझे खाना बनाना नहीं आता। हमें पता है बहू, इसलिए तुम्हारी जेठानी तुम्हें खाना बनाना सिखाएगी, तो तुम साथ रहना हमेशा किचन में। हाँ नताशा, मैं चाहती हूँ सब तुम्हारे बनाए खाने की बहुत तारीफ करें। हाँ जरूर। इस काली जेठानी से खाना बनाना सीखूंगी। अब मैं इस काली को इतना अच्छा पति कैसे मिल सकता है? फिर नताशा उसके साथ खाना बनाना सीखती है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। वहीं बीच बीच में वह जेठ पर भी डोरे डालने लगती है। उसकी निगाहें भी अब बार बार नताशा की तरफ मुड़ती हैं। एक दिन सौरभ की शर्ट का बटन टूट गया था तो मौके पर नताशा आ जाती है।
अरे काव्या, कहाँ हो? जरा इधर आओ।
अरे जेठ जी, जेठानी जी खाना बनाने में बिजी हैं, मैं ये शर्ट के बटन लगा देती हूँ। जेठ के करीब जाकर नताशा उसके परफ्यूम को स्मेल करती है और उसके बदन को छूकर बटन लगाने लगती है।
नताशा, ये तुम क्या कर रही हो? तुम मेरे भाई की पत्नी हो।
मैंने क्या किया? तुम हो ही इतने हॉट कि मैं तुम्हारी तरफ बार बार खींची चली आती हूँ। मान जाओ ना, वैसे भी तुम्हारी पत्नी कितनी काली है और मैं बहुत सुंदर हूँ। तुम्हें अच्छा नहीं लगा?
अच्छा तो लगा, पर ये ठीक नहीं है।
सब सही है, आज मुझे कहीं बाहर लेकर चलोगे?
चलो।
सौरभ जी, मैं आ गई आपका टिफिन लेकर। आवाज सुनते ही दोनों अलग हो जाते हैं। फिर काव्या पूछती है, अरे आप दोनों यहाँ? हाँ जेठानी जी, जेठ जी आपको बुला रहे थे, मैं आई थी कि अब आप आ गई, उनका बटन लगा दीजिए।
हाँ लगा दो काव्या।
फिर काव्या टी शर्ट में बटन लगा देती है। शाम को बहाने से नताशा अपने जेठ के साथ बाहर घूमने निकल जाती है और सौरभ भी उसकी खूबसूरती को देख आकर्षित हो जाता है और उसके साथ घूमने लगता है। कुछ दिन गुजर जाते हैं। जेठ और देवरानी का चक्कर चलने लगता है। घर में दोनों दूसरे से बहुत क्लोज होकर बात करते थे, जो कि सास और काव्या की आंखों में चुभ जाता है। क्या जो माँ जी मुझे बता रही थी और मैंने अपनी आंखों से देखा वो सब सच है या गलत? नहीं, मैं भी ना पागल हूँ, सौरभ मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। संडे का दिन था। काव्या बचे हुए कपड़े धूप में सुखाने छत पर जाती है तो वहां देखती है कि जेठ की बाहों में देवरानी थी। जानू, मेरा चॉकलेट खाने का मन है, लाकर दोगे ना?
हाँ क्यों नहीं।
ये सुन काव्या दोनों को अलग करके एक तेज का चाटा उसे मारती है। मिल गई देवरानी तुम्हें चॉकलेट तुम्हारी? हिम्मत कैसे हुई मेरे पति को मुझसे छीनने की? और आपको ये गले लगी हुई हैं, वो भी छत पर, चाहे आसपास के लोग आपको देख लें। काव्या की तेज आवाज सुन सास और देवर छत पर आ जाते हैं, साथ ही पड़ोसी।
भाभी आप, क्या हुआ?
अरे क्या होगा, तुम्हारी पत्नी मेरे पति यानी तुम्हारे बड़े भाई की बाहों में थी अभी। मैंने खुद इन्हें बाहर घूमते हुए भी देखा है। क्या?
बताइए, क्यों? क्यों आखिर? आपने मुझे धोखा दिया, मेरी नाक के नीचे ही ये सब हो रहा था। मैं काली हूँ इसलिए। सौरभ, आप गोरी देवरानी के पास चले गए ना। क्यों नताशा, क्यों तूने मेरे साथ ऐसा किया? मैं खुद तुझे अपने घर में लेकर आई, तुझे खाना बनाना सिखाया, तेरा पक्ष लिया और तूने मेरे साथ ही दगाबाजी की। हाँ किया, क्योंकि मेरा दिल इन पर आ गया, इसलिए छीना मैंने आपका पति।
मुझे माफ कर दो काव्या, माँ, पीयूष भाई, मैं इसके पास नहीं गया था, ये मेरे पास आई थी, इसने मुझे फोर्स किया, लेकिन मैं दोबारा ऐसी गलती कभी नहीं करूंगा काव्या। वाह नताशा, अगर तुम्हें मैं पसंद ही नहीं था तो भैया भाभी का रिश्ता क्यों खराब किया? चली जाओ इस घर से अभी के अभी।
ये सुन नताशा अपना बैग पैक करके वहां से अपने घर चली जाती है। महीने गुजर जाते हैं। धीरे धीरे नताशा को अपनी गलती का पछतावा होता है और वह अपने ससुराल वालों से माफी मांगकर वापस उनके साथ खुशी खुशी रहने लगती है।